सभी लोग बहुत अच्छे से रही, खुश रही, ये तो सभी को जानते हैं। उनके जो वीडियो चैनल थे द रोड से लेके सब में अंशु थी, साथ में थी यहाँ से। तो अंश उनमें जो सपना है और जो सपना की जो सास है उनमें कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज हुए, तो अंशु के लिए वहाँ पे फिर मुसीबतें पैदा होना शुरू हो गया। मुसीबत पैदा।
तो हेलो गाइस, जैसे कि आप सभी को पता है, फिर से सपना की और रिश्तेदारों की कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो चुकी है। हालांकि पहले हम सपना की ही बातें सुनते थे और उनके कोई भी अंशु का भी चैनल है, बट अंशु भी कभी भी इस तरह के व्लॉग बनाती नहीं थी जिससे नेगेटिविटी हो। बट कुछ लोग होते हैं ना, पॉजिटिव चीज़ों में से भी नेगेटिव निकाल ही लेते हैं। अंशु ने कभी भी किसी की बुराई नहीं की और हाल ही में जो भी रिलेटिव्स हैं या अंशु के ताऊ जी के लड़के हैं, कभी भी सपना के बारे में बुरा नहीं बोलते और ना ही उनका जो एक पड़ोसी बनाता है उनके बारे में बुरा बुरा बोलते हैं। बट सपना जब भी व्लॉग बनाती है उसमें कहीं ना कहीं वो उन्हें नेगेटिव दिखाने की कोशिश करती है और पूरी कोशिश करती है। वो चाहती है कि बस मेरे से बेहतर कोई है ही नहीं। मैं यहाँ पर ये नहीं कहना चाहूँगी को कौन गलत कौन सही है, बट आप सोचें सोचिएगा जब वो व्लॉग बनाते हैं कभी भी बुराई नहीं करते सपना की। फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं, ये क्यों बुराई करेंगे, ये तो बस सिर्फ दिखाना चाहते हैं हम अच्छे लोग हैं। तो ऐसा नहीं होता है भाई, जिस लोगों के मन में नेगेटिव रहेगा वही नेगेटिव बोलेंगे, जो लोग पॉजिटिव हैं वो पॉजिटिव ही बोलेंगे। तो अब बात आती है कि जो इनके सपना के मौसा ससुर का एक वीडियो आया है और सच में ये बहुत ज़्यादा समझदार उम्दा किस्म के हैं, काफ़ी अच्छी पोस्ट है इनकी। तो इनके एक एक शब्द बहुत अच्छे हैं कि कोई भी रिश्तेदार किसी का घर नहीं तोड़ना चाहता। इनके मन टूटे हैं और इनके घर की बात ही नहीं पता है, किसी को नहीं पता। और ये हम बस सिर्फ कोशिश कर सकते हैं इन्हें मिलाने की और हमने पूरी कोशिश भी की है। लेकिन आपने बताया था, मतलब सपना ने पहले बताया था कि किस तरह से अंशु को घर से निकाला और फिर मैं वहाँ से आई क्योंकि उनको पता था पहले अंशु को निकाल देंगे फिर मैं रुक ही नहीं पाऊँगी। तो इसके मौसी ने पूरी बात बताई है कि अंशु क्यों निकली थी घर से, अंशु को निकाला नहीं था, अंशु ने खुद अपने पापा से फ़ोन किया था, वो भी रात के एक डेढ़ बजे के करीबन। और कोई भी लड़की जब अपने बाप से इस तरह से बात करती है रोते हुए एक डेढ़ बजे के करीबन, तो कोई भी बाप अपनी बेटी को इस तरह नहीं छोड़ेगा उस घर में। बात कुछ भी नहीं थी, बात बस सपना और सपना की सास के बीच थी। कई बार होता है सास बहू में लड़ाई होती है, झगड़े होते हैं और आप सभी को पता है जो भी इनकी बातें बिगड़ी थी वो सपना के मायके वालों से लेकर बिगड़ी थी और सपना वहीं से ही फिर अलग मतलब अपने रूम में रहने लगी थी, खाना पीना भी अलग बनाने लग गई थी। क्योंकि सपना की मम्मी जब आई थी तो इनकी सास ने उनको मतलब इज्जत नहीं दी थी, बोला भी नहीं था। हर लड़की को गंदा लगता है, बुरा लगता है। भाई सपना की मम्मी आई थी, वो कुछ लेने नहीं आई थी, वो अपनी बेटी का मतलब दुख के घड़ी में आई थी और इस वक्त में अपने आते हैं। वो सपना की सास की गलती थी, बट इनका जो भी स्टार्ट हुआ था वहाँ से स्टार्ट हुआ था।
फिर हुआ कुछ ऐसे कि अंशु बीच में पिस गई, क्योंकि अंशु को भाभी भी प्यारी थी और बुआ भी प्यारी थी, क्योंकि बुआ ने उसे बचपन से पाला था तो वो माँ समान थी और भाभी भी उसे बहुत प्यार करती थी और मतलब दोनों दोस्तों की तरह रहते थे, उनकी जोड़ी काफ़ी अच्छी लगती थी। इस वजह से अंशु दोनों तरह पिस गई थी, क्योंकि अंशु अगर सपना का काम करती, सपना का कहना मानती, सपना के पास जाती तो बुआ को बुरा लगता था। और जब अंशु अपनी बुआ के पास रहती, कई बार आपने देखा होगा सपना सिर्फ अकेले व्लॉग्स बनाती थी, ऊपर अकेली रहती थी। अंशु कई बार क्या होता था, नहीं जाती थी स्कूल से आकर अपनी मतलब बुआ जी के पास ही रह जाती थी, तो उस समय सपना को बुरा लगता था। इस चीज़ को लेकर अंशु फंस चुकी थी कि उसकी सास सपना के पास नहीं जाने दे रही थी और सपना सास के पास नहीं जाने दे रही थी, तो अंशु को ये सब अच्छा नहीं लग रहा था, वो डिस्टर्ब हो रही थी और वो खुलकर बोल नहीं पा रही थी कि मैं मैं क्या करूँ क्या नहीं करूँ, क्योंकि उनके लिए तो दोनों समान थे, दोनों प्यारे थे, बच्चे भी प्यारे थे उनके लिए, बट वो वहाँ पर फंस गई थी और उसने अपने पापा को बुलाने का डिसीजन लिया। पापा से कॉल किया तो उसके पापा उसे लेकर चले गए और उसी के दौरान सपना ने डिसीजन ले लिया था, अगर अंशु नहीं रहेगी तो मैं भी नहीं रहूँगी, क्योंकि सपना और उसकी सास की तो बन ही नहीं रही थी। अब सपना ने सोचा अब मैं यहाँ रहकर क्या करूँगी, क्योंकि बिना अंशु तो मेरा कुछ भी नहीं है, क्योंकि आप सभी समझते हैं सपना की तो छोटी बेटियाँ थी और वही बेटी इतनी मतलब वो भी नहीं थी कि समझदार थी, कुछ कर पाती। कई बार सपना बीमार, और उस घर में सपना देखा होगा आपने, सपना बीमार बहुत रहती थी। अब बाहर आ गई है, बीमार नहीं रहती है। एक्चुअली में क्या होता है ना, जब आदमी तनाव में रहता है, पूरे दिन सोचता है और कोई भी उसको पूछने वाला नहीं रहता ना, तो आदमी टेंशन टेंशन में मतलब बीमारियां कर लेता है और वही कंडीशन सपना की थी। हालांकि वैसे सपना को कोई बीमारी नहीं थी, बीमार हो तो आदमी यहीं भी हो जाए। अब क्या है, पूरा परिवार है, टाइम पास हो जाता है बच्चों के साथ, मम्मी है, भाई है, सब है। और वहाँ पर क्या होता था, वो अकेले रूम में रहती थी, सास के साथ टाइम स्पेंड नहीं करती थी, नहीं बन पाती थी दोनों की। किस वजह से उनमें मनमुटाव था, कई बार हो जाता, अक्सर हर किसी के घर में होता है, ये नहीं कि सपना के साथ, हर किसी के साथ ऐसा हो जाता है। अदरवाइज उनके पहले काफ़ी अच्छे रिलेशन थे, बट कोई बात हो गई होगी जो मन में बैठ जाती है और फिर उस चीज़ से निकला नहीं जाता, वही इनके साथ हुआ था। बट रिश्तेदार का यही कहना है कि हम रिश्तेदारों ने कोई आग नहीं लगाई है इन घर के बीच में, इनके खुद की लड़ाई थी, इन सास बहुओं की लड़ाई थी और इसी के बीच सपना ने घर छोड़ा था। ना इसे किसी ने निकाला था और ना ही अंशु को किसी ने निकाला था। अंशु भी इनकी लड़ाई के बीच में फंस गई थी, इस वजह से वो गई थी। और अब जो प्रॉपर्टी वगैरह की बात हो रही है, इसमें भी ना हम रिश्तेदारों का हाथ है, क्योंकि प्रॉपर्टी है वो उनके बच्चों का हक है। राजीव जी सूरज जी के बाद उनके बच्चों का ही हक है, उनके बच्चों को ही मिलेगी। हाँ, अंशु को मिल सकती है क्योंकि वो भी उस घर की बेटी के समान थी, छोटी सी तीन साल की लेकर आए थे, तो उनके सास ससुर की मर्जी होगी तो वो अपना हिस्सा उन्हें दे सकते हैं। बट जो राजीव जी और सूरज जी की अगर प्रॉपर्टी होगी तो वो उनके बच्चों को आएगी, डेफिनेटली कोई उसे नहीं ले सकता। तो ये सपना का वहम है कि मेरे रिश्तेदार मेरी प्रॉपर्टी ले लेंगे। आपके साइन के बिना कोई भी प्रॉपर्टी नहीं ले सकता आपकी, और ना ही कोई मतलब उस पर हक जता सकता, क्योंकि भाई सबके ऐसे कोई वो नहीं है बेवजह किसी की, इतना आप भी मूर्ख नहीं हो कि आप उन्हें नाम करवा दोगी।